नमस्कार विद्यार्थियों, राजकीय महाविद्यालय राजगढ़ चूरू द्वारा संचालित ऑनलाइन क्लासेस में आपका स्वागत है। अगर अभी तक आपने हमारे YouTube channel CCERAJGCRCHURU को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कीजिए ताकि आप हिंदी साहित्य के अलावा अन्य विषयों का भी अध्ययन कर सकें। पिछली कक्षा में हमने भक्तिकालीन कवयित्री, कृष्ण की अनन्य भक्त, कृष्ण को अपने पति के रूप में मानने वाली, दाम्पत्य प्रेम भक्ति की कवयित्री मीराबाई जी के कुछ पदों का अध्ययन किया। आज की इस कक्षा में भी हम मीराबाई जी के ही एक पद का अध्ययन करने जा रहे हैं, पद संख्या पाँच। देखिए, ये मैंने आपको पिछली कक्षा में भी बताया कि मीरा भक्तिकालीन कवयित्री हैं और कृष्ण के प्रति अनन्य भक्ति और उनका प्रेम है। मीराबाई जी के जो पद पदावली में संकलित हैं उनमें से कुछ पद हमारे पाठ्यक्रम में लगाए गए हैं। इसमें ये जो पांचवा पद है, इसमें मीरा कहती है कि कृष्ण ही मेरे पति हैं और मैंने उन्हें अपना पति मान लिया है। मैं उनके प्रति उत्पन्न प्रेम के कारण ही आंसू बहाया करती हूँ और कृष्ण प्रेम के कारण ही मैंने अपनी कुल मर्यादा छोड़ी है। मैं अब हर प्रकार से कृष्ण के प्रति समर्पित हूँ, वही मेरे सर्वस्व हैं। देखिए क्या है, मेरे तो गिरधर गोपाल दूसरो न कोई, जाके सिर मोर मुकुट मेरो पति सोई। मेरो तो गिरधर गोपाल दूसरो न कोई, जाके सिर मोर मुकुट मेरो पति सोई। छाड़ी दई कुल की कानी कहा करी है कोई, सनतन डिंग बैठी बैठी लोक लाज खोई। आंसुवन जल सींची सींची प्रेम बेल बोई, अब तो बेल फैली गई आणद फल होई। दूध की मथनिया बड़े प्रेम से बिलोई, दधी मदी धृत काड़ी लियो डारी दई छोरी छोई।
भगत देखी राजी हुई, जगत देखी रोई, और दासी मीरा लाल गिरधर तारो अब मोही। तो देखिए इसमें कुछ पद हैं। ये जो पद हैं, इस पद का भावार्थ समझने से पहले इसमें कुछ शब्द आए हैं। उन शब्दों का मैं पहले आपको अर्थ बता देता हूँ ताकि आपको भावार्थ सरलार्थ करने में किसी समस्या का सामना नहीं करना पड़े। तो देखिए, मेरो तो गिरधर, गिरी का मतलब होता है पर्वत, धर मतलब धारण करने वाला, अर्थात पर्वत को धारण करने वाले श्री कृष्ण। छाड़ी दई कुल की कानी, छाड़ी मतलब छोड़ दी, कानी, कानी का मतलब क्या होता है? कानून, कायदे, मर्यादा, लोक लज्जा। सनतन डिंग बैठी बैठी, डिंग का मतलब क्या होता है? पास में, उनके साथ में। असवन जल सींची सींची, असवन आंसुओं के, अब तो बेल बेल फैल गई, आनंद फल हुई, आनंद मतलब आनंद। दूध की मथनिया, मथनिया मतलब आप सब जानते हैं दही बिलोने के लिए काम आने वाला काठ का जो डंडा होता है उसे हम मथनिया कहते हैं। काड़ी लियो, काड़ी लियो मतलब बाहर निकाल लेना। डारी दही छोई, छोई का मतलब क्या होता है? छाछ, लस्सी या निस्सार वस्तु। देखिए दूध है, दूध को हम जमाते हैं, दही जम जाता है, उसके बाद में मथनिया से हम उसे मथते हैं, घी निकल आता है। और जो लास्ट में कुछ बच जाता है, अर्थात जो छाछ बच जाती है, वो एक तरह से निस्सार वस्तु है। वैसे है नहीं, छाछ तो बड़ी अच्छी लगती है खाने में भी, और बहुत से लोग हैं जो छाछ के लिए तड़पते भी हैं, लेकिन यहाँ छाछ को निस्सार वस्तु, एक तुच्छ वस्तु बताया गया है। और आगे क्या है? तारो अब मोही, मोही का मतलब क्या होता है? मुझे। तो देखिए मीराबाई क्या कह रही हैं कि मेरो तो गिरधर गोपाल दूसरों न कोई। मीरा कहती हैं कि गोवर्धन पर्वत को धारण करने वाले गोपाल कृष्ण मेरे सर्वस्व हैं। जाके सिर मोर मुकुट मेरो पति सोई, और जिनके सिर पर मोर पंख मुकुट की तरह विराजमान है, जाके सिर मोर मुकुट यानी जिनके शीश पर, जिनके सिर पर मोर पंख मुकुट की तरह विराजमान है, वही मेरे पति हैं।
छाड़ी दई कुल की कानी, कहा करी है कोई। और क्या है देखिए, छाड़ी दई कुल की कानी, कि मैं राणा कुल की मर्यादा को छोड़ चुकी हूँ। यह ये, मैं राणा कुल की मर्यादा को छोड़ चुकी हूँ और यदि मेरा यह आचरण बुरा लगता है तो मैं इसकी चिंता नहीं करती। छाड़ी दई कुल की कहानी कि मैंने राणा कुल की मर्यादा छोड़ दी है, कहा करी है कोई। और अगर किसी को बुरा लगता है कि मैंने लोक लज्जा या राज परिवार की जो मर्यादाएँ हैं उनको क्यों छोड़ा है, तो मुझे इसकी चिंता नहीं है, मैं इसकी चिंता नहीं करती हूँ। संतन डिंग बैठी बैठी लोक लाज खोई। और अब मैं साधु संग साधु संतों की संगति करती हूँ, उनके भजन कीर्तन में बैठती हूँ और जो राज परिवार की पर्दा प्रथा एवं लोक लाज को सर्वथा मैं छोड़ चुकी हूँ। असवन जल सींची सींची प्रेम बेल बोई। और कृष्ण प्रेम के कारण मेरी आँखों से आँसू बहा करते हैं। असवन जल सींची सींची प्रेम बेल बोई, कि कृष्ण प्रेम से या कृष्ण प्रेम के कारण मेरी आँखों से आँसू बहा करते हैं। उन आंसुओं के जल से सींच सींच कर मैंने कृष्ण भक्ति की बेल को बढ़ाया है। अर्थात कृष्ण का प्रेम प्राप्त करने के लिए मैंने अपनी आँखों से निरंतर अश्रु बहाए हैं, तब जाके ये जो प्रेम की बेल है, ये बेल आज खिल रही है, प्रफुल्लित हो रही है। अब तो बेल फैली गई, आनंद फल हुई। और फिर मीरा कहती हैं कि वह कृष्ण प्रेम रूपी बेल अब बहुत फैल गई है, अब तो उससे आनंद का फल मिलने वाला है। कहने का तात्पर्य है कि अब मेरा प्रेम, कृष्ण से प्रेम, वह नवीन प्रेम नहीं है। यानी देखिए क्या है कि जैसे हम एक बेल को प्रारंभ में लगाते हैं या उगाते हैं और बड़ी मेहनत के बाद वह बेल लगती है, हम उसमें निरंतर पानी डालते हैं और वह बेल एक दिन खिलने लगती है फूलों से। मीरा यहाँ कहती है कि मेरी जो कृष्ण प्रेम है ये भी एक बेल की तरह है, लेकिन जैसे बेल को, बेल में हम निरंतर पानी डालते हैं, उसकी देखभाल करते हैं, तब जाके वो वो बेल खिलती है, लगती है। ऐसे ही मीरा कहती है कि मेरे कृष्ण प्रेम की बेल आज ऐसे ही नहीं लगी है, आज ऐसे ही नहीं खिली है, इसके लिए मैंने अपने अश्रुओं से इस बेल को सींचा है। अर्थात कृष्ण प्रेम प्राप्त करने के लिए मैंने बहुत ज़्यादा अश्रुपात किया है या मेरी आंखों से बहुत ज़्यादा अश्रुओं की धारा बही है, तब जाके मुझे ये कृष्ण प्रेम मिला है। अब तो बेल फैली गई आनंद फल हुई। और अब कहती है कि जो बेल अब तो है, लोग कहें कि मैं कृष्ण से प्रेम करना छोड़ दूं तो अब ऐसा संभव नहीं है, क्योंकि ये बेल क्या है, अब तो बहुत फैल गई, अर्थात मेरा प्रेम अगाध हो गया है, प्रगाढ़ हो गया है, गहरा हो गया है और अब ये प्रेम छुड़ाए नहीं छूट सकता। आनंद फल हुई, और अब तो मुझे कृष्ण प्रेम का जो आनंद है वह भी मिलने लगा है। दूध की मथनियाँ बड़े प्रेम से बिलोई, दधी मथी धृत काढ़ी लियो डारी दई छोई। और क्या है, मैंने सांसारिकता से विरक्त होकर या सांसारिकता से दूर रहकर कृष्ण प्रेम को उसी प्रकार बढ़ाया है जिस प्रकार मथानी में दूध से बने दही को मथकर धृत निकाल लिया जाता है, घी निकाल जा लिया जाता है, और सेच तुच्छ वस्तु अर्थात छाछ को निस्सार मानकर त्याग दिया जाता है। मैंने भी भक्ति को सच, मैंने भी भक्ति को संजो कर रखा है और सांसारिकता को निस्सार मानकर छोड़ दिया है। मुझे भक्तों का साथ तो अच्छा लगता है, भक्तन देखी राजी हुई। मीरा कहती कि अब मुझे सांसारिक वस्तुओं के प्रति मोह नहीं है, प्रेम नहीं है, बल्कि भक्त देखी राजी हुई, जगत देखी रोई। कि मुझे भक्तों का साथ तो अच्छा लगता है और सांसारिकता की बातें मुझे बुरी लगती हैं। लास्ट में मीरा कहती है, दासी मीरा लाल गिरधर तारो अब मोही। मीरा अंत में कहती है कि मैं तो आप, मैं तो अपने आराध्य श्री कृष्ण की दासी हूँ, हे कृष्ण अब आप ही मेरा उद्धार कीजिए। तो इस तरह से आज की इस कक्षा में हमने मीराबाई जी के पद संख्या पाँच का अध्ययन किया। इस पद में देखिए, जब हम काव्य सौंदर्य की बात करते हैं तो मीरा ने कृष्ण के प्रति मधुर भाव की भक्ति प्रकट की है और मीरा ने स्पष्ट किया है कि जैसे जैसे या ज्यों-ज्यों घर वालों द्वारा मेरे प्रेम में बाधा उत्पन्न की गई, वैसे वैसे मेरी भक्ति है वो बढ़ती ही गई है। अलंकारों की हम बात करें तो देखिए इसमें अनुप्रास अलंकार है, क्योंकि एक वर्ण की जहाँ आवृत्ति होती है वहाँ अनुप्रास अलंकार है, तो इस पद में अनुप्रास अलंकार भी है। साथ में देखिए प्रेम बेल, प्रेम बेल अर्थात प्रेम रूपी बेल, अर्थात इसमें रूपक अलंकार है। सींची सींची, जब एक ही शब्द की पुनरावृत्ति होती है, लेकिन उसके अर्थ में कोई परिवर्तन नहीं होता है, वहाँ पुनरुक्ति प्रकाश अलंकार होता है। तो सिंची सिंची में पुनरुक्ति प्रकाश और साथ में प्रेम बेल, इसमें रूपक अलंकार है और महान भक्तों का एक सा अनुभव है। भक्ति भाव प्रगाढ़ होने पर, बढ़ने पर उसे उसी में आनंद का अनुभव होता है और संसार की वस्तुएँ हैं वो तुच्छ लगती हैं। तो इस तरह से मीरा को भी जब कृष्ण से प्रेम हो गया, भक्ति हो गई, तो उन्हें सांसारिक वस्तुएँ हैं जो तुच्छ लगने लगी हैं। तो इस तरह से आज की इस कक्षा में हमने मीराबाई जी के पद संख्या पाँच का अध्ययन किया। अगर आपको हमारे ये वीडियो पसंद आया तो आप हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, साथ में ही इस वीडियो को लाइक करना न भूलें, ताकि हमें भी फीडबैक या प्रोत्साहन मिले कि हाँ हमारा पढ़ाया हुआ बच्चों को समझ में आ रहा है। तो वीडियो को आप लाइक करना न भूलिए। अगली कक्षा में हम फिर मीराबाई जी के एक पद का अध्ययन करने के लिए आएँगे। तब तक के लिए नमस्कार, धन्यवाद।